नमस्कार, स्वागत है आपका इस चैनल पर। तो आज हम करेंगे how to calculate postage charge और total charge on a registered letter. एक पंजीकृत पत्र पर आप जो है postage charge और टोटल चार्ज कैसे कैलकुलेट करेंगे वो हम इस वीडियो पर जो है डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस होने वाले हैं।
चलिए दोस्तों, सबसे पहले आज हम करते हैं पंजीकृत पत्र के बारे में, जिसका हमने टोटल चार्ज निकाला है। पंजीकृत पत्र जिसको कि आप इंग्लिश में बोल सकते हैं रजिस्टर्ड लेटर, रजिस्टर्ड लेटर उसका हमने टोटल चार्ज निकालना है। आपको पता होना चाहिए कि रजिस्टर्ड लेटर एक पंजीकृत पत्र जिसका मैक्सिमम वेट होता है दोस्तों, मैक्सिमम भार होता है टू के जी। इसको आप अगर आपने ग्राम में कैलकुलेट करना है तो दो हज़ार ग्राम होता है इसका भार, मैक्सिमम भार होता है। आप दो किलोग्राम तक का मैक्सिमम भार वाला पंजीकृत पत्र भेज सकते हैं किसी भी पोस्ट ऑफिस से। तो दोस्तों इसका जो आपका रजिस्ट्रेशन चार्ज लगता है, जिसको कि रजिस्ट्रेशन या पंजीकृत शुल्क बोल सकते हैं, वो लगता है सतारह रुपये, ठीक है। और बाकी इसका जो पोस्टेज शुल्क लगता है आपका, जिसको आप पी सी बोल लीजिए, postage charge, वो लगता है बीस ग्राम पर लगता है आपका पाँच रुपये। प्रत्येक बीस ग्राम पर आपका पाँच रुपये का जो है postage charge लगता है। और साथ ही में अगर आपने एडिशनल कोई एक्नॉलेजमेंट चाहिए किसी भी रजिस्टर्ड पत्र के साथ या पंजीकृत पत्र के साथ, तो आपको तीन रुपये अतिरिक्त जो है चार्ज लगता है, जो कि एक्नॉलेजमेंट के लिए लगता है। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में जो है पता करेंगे कि जो चार सौ ग्राम वाले कोई भी रजिस्टर्ड पत्र या पंजीकृत पत्र वाला जो एक लेटर है जिसको आप भेजना चाहते हैं, उस पर कितना चार्ज लगता है, टोटल चार्ज टोटल चार्ज हम कैलकुलेट करेंगे। दोस्तों टोटल चार्ज पे हमारा इंक्लूड होगा registration charge plus postage charge plus additional अगर आपने एक्नॉलेजमेंट चाहिए किसी भी रजिस्टर्ड लेटर के साथ या किसी भी पंजीकृत पत्र के साथ, तो एक्नॉलेजमेंट का जो चार्ज भी इंक्लूड होता है टोटल चार्ज में। दोस्तों सबसे पहले हमने पता करना है कि postage charge कितना लगेगा चार सौ ग्राम वाले बाहर वाले किसी भी रजिस्टर्ड लेटर पर। तो आपको पता है दोस्तों, क्योंकि बीस ग्राम पर जो लगता है भार, बीस ग्राम भार वाले लेटर पर लगता है पाँच रुपये का postage charge, तो एक ग्राम भार वाले लेटर पर लगेगा दोस्तों पाँच बटा बीस रुपये का postage charge. तो आपने निकालना है चार सौ ग्राम पर, तो चार सौ ग्राम वाले भार वाले लेटर पर अगर आपने निकालना है postage charge, तो हम पाँच बटा बीस गुणा चार सौ कर देंगे।
इधर हमारा जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, दो दूनी हमारे चार होते हैं और ये जीरो इधर आ जाएगा और पाँच गुना बीस हो गए, इस पाँच गुना बीस हो गया हमारा सौ रुपये, ठीक है। और ये निकल गया हमारे पास जो है postage charge निकल गया हमारे पास सौ रुपये। और जो टोटल चार्ज होगा हमारे पास, टोटल चार्ज होगा हमारे पास जो postage charge plus registration charge plus additional कोई भी एक्नॉलेजमेंट चार्ज। दोस्तों postage charge हमारे पास सौ रुपये निकल गया, रजिस्ट्रेशन चार्ज होता है हमारे पास हमारे पास सतारह रुपये और साथ में एक्नॉलेजमेंट के लिए तीन रुपये लगते हैं और जो हमारा टोटल चार्ज बन गया वो बन गया एक सौ बीस रुपये। तो दोस्तों किसी भी चार सौ ग्राम वाले भार वाले किसी भी पंजीकृत पत्र का जो आपका जो टोटल चार्ज लगेगा वो लगेगा एक सौ बीस रुपये। उसमें जो है टोटल चार्ज में आपका postage charge लगते हैं और रजिस्ट्रेशन चार्ज और एक्नॉलेजमेंट चार्ज लगते हैं।
दोस्तों अभी तक हमने चार सौ ग्राम वाले भार वाले किसी भी रजिस्टर्ड लेटर का जो टोटल चार्ज निकाला है जो कि निकला है एक सौ बीस रुपए। अभी हम निकालेंगे तीन सौ पचहत्तर ग्राम वाले किसी भी तीन सौ पचहत्तर ग्राम वाले एक रजिस्टर्ड लेटर है, एक पंजीकृत पत्र है, उसका हम टोटल चार्ज निकालेंगे। आपको पता ही होगा दोस्तों जो postage charge लगता है वो बीस ग्राम पे लगता है पांच रुपए और रजिस्ट्रेशन चार्ज लगता है सतारह रुपए और जो एडिशनल एक्नॉलेजमेंट फीस लगती है वो लगती है तीन रुपए। तो दोस्तों आपको इधर लिखना है बीस ग्राम का जो टोटल चार्ज, जो postage charge लगता है वो लगता है पांच रुपए और एक ग्राम पर लगेगा आपका पांच बटा बीस रुपए का जो है postage charge. और इधर हमारे पास तीन सौ पचहत्तर है जो कि बीस से डिवाइड होता हुआ मुश्किल है, इसलिए हम जो है तीन सौ पचहत्तर का नियर बाई एक ऐसा हम टोटल अमाउंट ले लेंगे या टोटल जो है वेट ले लेंगे जिससे कि जो बीस से डिवाइड हो। आपको लग रहा होगा तीन सौ साठ भी डिवाइड हो सकता है बीस से और तीन सौ अस्सी भी हो सकता है डिवाइड बीस से। तो हम इधर तीन सौ अस्सी लेंगे क्योंकि तीन सौ अस्सी है तीन सौ पचहत्तर के बहुत ही नजदीक आ रहा है। तो हम लेंगे पांच बटा बीस गुणा तीन सौ अस्सी और जीरो से इधर जीरो कैंसिल हो जाएगा और उन्नीस दूने अठतीस होते हैं और उन्नीस गुणा पांच निकाल लेंगे हम। उन्नीस गुणा पांच, पांच ने पैंतालीस और चार इधर असल बच गई, अब पांच एकम पांच एक नौ, नाइन्टी फाइव रुपीज। दोस्तों तो इसका जो postage charge आ गया वो आएगा नाइन्टी फाइव रुपीज। अब टोटल चार्ज हमने निकालना है, कैलकुलेट करना है, तो ninety five plus registration charge plus तीन रुपए का जो है आपका जो एक्नॉलेजमेंट फीस। तो दोस्तों ये टोटल हमारा हो जाता है इधर नाइन्टी फाइव प्लस ट्वेंटी पाँच और नौ दो ग्यारह, तो एक सौ पंद्रह रुपए का जो है टोटल चार्ज बन जाता है किसी भी तीन सौ पचहत्तर ग्राम वाले भार वाले पंजीकृत पत्र का, जो कि हमने कैलकुलेट निकाला। क्योंकि इसका कैलकुलेशन बहुत ही डिफिकल्ट था तो हम निकालेंगे इसका नियर बाई जो बीस से डिवाइड होगा ऐसी हम संख्या लेंगे जो ग्राम में आएगी, मतलब तीन सौ साठ भी है, तीन सौ अस्सी भी है, जो कि बीस से डिवाइड हो सकती है, लेकिन हम तीन सौ पचहत्तर के नियर बाय लेंगे जो कि तीन सौ अस्सी ग्राम है, और तीन सौ अस्सी ग्राम से हम इधर जो है टोटल जो है postage charge निकाल लेंगे, क्योंकि एक ग्राम के लिए हमारा पाँच बटा बीस रुपये लगता है। तो तीन सौ पचहत्तर ग्राम पे हमारा पाँच बटा बीस गुणा तीन सौ अस्सी ग्राम जो कि नियर बाई तीन सौ पचहत्तर रुपये है, सॉरी तीन सौ पचहत्तर ग्राम है। तो इसको हम कैलकुलेट करके पचानवे रुपये का जो है postage charge निकालते हैं और जो हमारा टोटल चार्ज बनता है वो एक सौ पंद्रह रुपये बनता है एक्नॉलेजमेंट फीस के साथ।
आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको बहुत अच्छी लगी ये वीडियो और आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर बहुत सारे ऐसे टॉपिक जो है डिस्कस होने वाले हैं। धन्यवाद।